Hi friends, welcome to Sadaf crispy cooking zone. Friends, आज मैं बनाऊंगी एक बहुत ही डिफरेंट स्टाइल का ब्रेकफास्ट या आप snacks बोल सकते हो। ये ना ही पिज़्ज़ा है, ना ही मोमो है और ना ही कोई टोस्ट है। ये बहुत ही टेस्टी और बिल्कुल अलग स्टाइल से बना snacks है। तो जिसे शुरू करने के लिए मैंने सबसे पहले गैस ऑन करके उस पर पैन रख दिया है और उसमें ऑयल ऐड कर दिया है। जब तक तेल गर्म हो रहा तब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब दीजिए, बगल में छोटी सी बेल है उसे प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरे चैनल की सारी नोटिफिकेशन आपको मिलेगी, वो भी फ्री में। तेल बहुत अच्छे से गर्म होने के बाद उसमें मैंने 250 ग्राम चिकन की छोटी छोटी पीसेस, बोनलेस चिकन की पीसेस ऐड कर दिया है। थोड़ा सा इसे मिक्स कर लीजिए। नमक वन थर्टी एस पी इसमें ऐड कीजिए। नमक मैंने इसमें कम ऐड किया है क्योंकि मुझे बाकी आगे भी नमक ऐड करना है। साथ ही साथ मैंने हाफ़ प्याज बहुत फाइन की हुई इसमें ऐड कर लिया है और इसे प्रॉपरली स्टर कर लीजिए। चार से पाँच बहुत फाइन चॉप किया हुआ लहसुन की कलियाँ इसमें ऐड कर दीजिए और दोबारा से इन्हें प्रॉपरली मिक्स कर लीजिए। अब इन्हें कवर कर दीजिए। कवर करने के बाद पाँच से दस मिनट के लिए हल्की आंच पर कवर कीजिए। आठ से नौ मिनट बाद मैंने चेक किया, चिकन बिल्कुल कुक हो चुके हैं। गैस ऑफ कर दीजिए। अब मैं आटा बना लेती हूँ। तो आटे के लिए मैंने एक खाली जार लिया हुआ है, उसमें मैंने पाँच से छः हरी मिर्ची ऐड की हुई है, कटी हुई कटी हुई धुली हुई हरी धनिया, हाफ इंच मैंने अदरक का टुकड़ा और मैंने चार से पाँच लहसुन लेके थोड़ा सा नमक ऐड किया है और थोड़ा सा वाटर ऐड करके इन्हें बहुत फाइन सा पेस्ट बना लेना है। देखिए पेस्ट बनकर रेडी हो चुके हैं। मैंने 100 ग्राम मैदा लिया हुआ है और 150 ग्राम नॉर्मल जो हम रोटी खाते हैं वो आटा लिया हुआ है। और उसमें आप ये जो मैंने हरी चटनी पीसी हुई थी वो सारी ऐड कर दीजिए और इन्हीं चटनी की हेल्प से आप आटा गूँधिए। अगर थोड़ा ड्राई लगता है तो आप थोड़ा थोड़ा वाटर इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने एक चम्मच घी भी ऐड किया था। मैंने ग्रीन आटा और नॉर्मल मैदे का भी आटा मैंने वैसे बना के रख लिया है सेम, जैसे कि मैंने 100 ग्राम मैदा और 150 ग्राम आटा लिया था। थोड़ा सॉल्ट और थोड़ा नमक मिलाकर वाइट वाला आटा बना लिया है। अब मैंने लिया है एक खाली मिक्सिंग बोल, उसमें मैंने ऐड किया है दो फाइन चॉप की हुई अनियन और मैंने जैसे हाफ कप कालीफ्लावर यानी फूल गोभी ऐड किया है। हरी धनिया मैंने खूब सारा कट करके इसमें ऐड किया है, लहसुन इसमें ऐड किया है और हरी धनिया भी इसमें ऐड किया है। शिमला मिर्च मैंने हाफ ऐड किया हुआ है। सारी चीज़ें बहुत फाइन चॉप कर लिया है मैंने और मैंने पत्ता गोभी कैबेज ही मैंने इसमें खूब सारा ऐड कर लिया है।
ये बहुत tasty snacks बनकर रेडी होते हैं, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो मेरी मिक्सिंग बॉल छोटी हो गई थी तो मैंने चेंज कर लिया है। मैंने बड़े से एक कढ़ाई ले लिया है, उसमें मैं मिक्स करूँगी। और इसके साथ ही साथ हाफ़ चम्मच मैंने काली मिर्च पाउडर इसमें ऐड किया है और एक चम्मच भर के मैंने डार्क सोया सॉस ऐड किया है। और ये देखिए चिकन जो मैंने कुक किया था वो भी प्रॉपरली ठंडे हो चुके हैं। अब मैं इन्हें भी ऐड कर दूँगी इसमें। नमक बहुत थोड़ा सा इसमें ऐड कीजिए। इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। नमक मैंने इसलिए कम ऐड किया था इसमें क्योंकि नमक मैंने सारी चीज़ें में थोड़ा थोड़ा ऐड किया है। और ये देखिए जो मैंने आटे गूँधे थे उनके मैंने तीन तीन पेड़े तोड़ लिए हैं। और अब मैं चलती हूँ बेलने। तो मैंने सबसे पहले थोड़ा सा मैदा या आटा डस्ट कर लिया है। अब मैं उस पर ग्रीन वाले आटे को बेलूँगी। एक बड़ी सी रोटी का शेप दूँगी। जितनी बड़ी रोटी आपसे बन सके आप बना लो। मैंने बहुत पतली भी रोटी नहीं बेलना है, थोड़ी मोटी रोटी रोटी मोटी होनी चाहिए। जैसे आप नॉर्मली रोटी खाते हो उससे थोड़ा सा मोटा। तो मैंने वाइट वाले आटे की और ग्रीन वाले आटे की मैंने रोटियाँ बना ली है। नोट ये कि दोनों रोटियों का शेप सेम साइज़ का होना चाहिए। अब वाइट वाली रोटी के ऊपर मैंने ग्रीन रोटी रख दिया है। अब मैं इन्हें रोल कर लूँगी। आप देख सकते हो मैं कैसे रोल कर रही हूँ। आप इस तरीके से रोल कर लो। और रोल करने के बाद मैंने इसे बीच से कट कर लिया है। अब छोटी छोटी शेप में मैं इसे कट कर लूँगी। आपकी मर्ज़ी के अकॉर्डिंग है, आप इसे बड़ा या इससे पतला भी कट कर सकते हो, पर इतनी शेप सही है। और इसके ऊपर हल्का सा सूखा आटा डस्ट कर लीजिएगा और इन्हें एक पूड़ी का शेप दे लीजिएगा छोटी साइज़ की, जैसे कचौड़ियों का शेप होता है, बस उससे ज़्यादा नहीं। एक एक करके आपको सारी रोटियों को ऐसे बना लेना है, यानी snacks का जो बेस होता है उसे रेडी कर लेना है। अब एक लेना है पूरी शेप जो भी है उसके ऊपर आप स्टफ़ ऐड कर देना और इसके कॉर्नर पर प्रेस करने के बाद किसी भी फोर्क की हेल्प से आप इसके साइडों पर अच्छे से प्रेस करना ताकि ये ज्वाइंट हो जाए। कुक होते वक्त ये खुले ना। पहले इन्हें बहुत अच्छे से अपने हाथों की हेल्प से प्रेस कर लीजिएगा और थोड़ी थोड़ी स्पेस देकर इन्हें बीच से आप कट कर लीजिएगा। ये snacks बच्चे देखकर आपसे मांग मांग कर खाएंगे। बहुत टेस्टी और न्यू तरीके का ये snacks बनकर रेडी होते हैं। अब बस जो कटिंग किया था बस उनकी हेल्प से, बस जैसे चुटकी बजाते हैं, बस एक फिंगर और एक थंब की हेल्प से आप इसे बस चिंगोटी काट दो। लोग कहते हैं ना, बस इसे कर लो ऐसे, बस ये फूल का शेप हो जाएंगे। आप देख सकते हैं सनफ्लावर का शेप ये हो गया है। आप इसी तरीके से आप बहुत से शेप दे सकते हो, वो आपके मर्ज़ी पे डिपेंड करता है। मैंने दो शेप दिया है, अभी मैं एक शेप आपको और दिखाऊँगी। ये देखिए, मैंने एक कढ़ाई में तेल एक चम्मच ऐड किया है, जब तेल गर्म हो गया है। फिर मैंने उसमें सारे snacks ऐड कर दूँगी वन बाय वन करके, और एक के ऊपर एक अगर रहेंगे तो ये चिपक जाएँगे। थोड़ी स्पेस बना कर रखिए। दूसरा शेप देखिए, मैंने पोटली यानी मोमोज़ की तरह बनाया हुआ है। आप ऐसे भी कर सकते हो, बस मैंने आपको दिखाने के लिए ये शेप दिया है। और बस इसे कवर कर दीजिए, हल्की आंच पर 10 मिनट तक रहने दीजिए। 10 मिनट के बाद जब ढक्कन आप खोलेंगे तो एक बार टूथपिक या नाइफ़ की हेल्प से चेक कर लीजिए। अगर चाकू ईज़िली बाहर निकल जाते हैं तो ये कुक हो चुके हैं, यानी बहुत अच्छे से ये पक चुके हैं। अब ये परोसने के लिए तैयार है। आप देख सकते हो कितना सॉफ्ट दिख रहे हैं देख, और जितना ये सॉफ्ट है उतने ही ज़्यादा ये टेस्टी बनकर तैयार हुए थे। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को like, comment, share and subscribe करना बिल्कुल मत भूलिए। और अगर आप चाहो तो एक बार बना कर देख सकते हो, ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हुए थे और ये ठंडा हो जाएगा तो इसे एक बार और स्टीम दे सकते हो। आप इसे मोमोज़ मेकर पे भी बना सकते हो, इडली मेकर पे भी इसे बना सकते हो। आप चाहो तो इसे डायरेक्टली डीप फ्राई भी कर सकते हो, बेक भी कर सकते हो। देखिए इसकी स्टफिंग आप देख सकते हो। Thank you, bye bye for watching.